हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti Study Point. और आज हम फिर से करने वाले हैं लास्ट ईयर के जो पेपर हुए थे, बहुत सारी पाली में हुए थे, अलग अलग टाइप के क्वेश्चन आए थे, उसको लेकर एक पाली का जो पेपर हुआ था वो हम कल कर चुके हैं। और आज हम करेंगे एक नया पेपर जिसमें जो है हम जो है दूसरी पाली का जो पेपर है वो, इसमें तीनों ही टाइप के क्वेश्चन है। आपको पता ही है कि UPSSSC में जो ग्राम विकास अधिकारी, यानी कि चाहे वो ग्राम विकास अधिकारी हो चाहे वो gram_panchayat_adhikaari हो, दोनों का पेपर एक सा ही आता है। हिंदी के क्वेश्चन आते हैं पचास, मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, उसके साथ साथ रीजनिंग आती है पचास क्वेश्चन उसके आते हैं, और इसके साथ साथ फिर जीएस आती है। ठीक है, डेढ़ सौ क्वेश्चन आते हैं, पहले ही बता चुकी हूँ, तीन सौ नंबर के क्वेश्चन है, माइनस मार्किंग भी है, इसको याद रखिएगा। ठीक है, तो टोटल आज फिर से हम डेढ़ सौ क्वेश्चन करने वाले हैं, लेकिन कोशिश करेंगे कि जल्दी जल्दी इनको निपटाया जाए, वीडियो ज़्यादा बड़ी ना हो। तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्वेश्चन क्वेश्चन करेंगे हिंदी के। हिंदी में देखिए यहाँ पे दिए हुए हैं, ये पूरा एक पहले गद्यांश दिया हुआ है, इस गद्यांश से संबंधित क्वेश्चन दिए हुए हैं। तो गद्यांश को अगर हम पढ़ेंगे तो काफ़ी देर हो जाएगी, आप चाहे तो पढ़ लीजिएगा, लेकिन गद्यांश को करने का भी तरीका यही है कि पहले हम क्वेश्चन पढ़ें, क्वेश्चन में कुछ क्या पूछा गया, फिर हम उस गद्यांश में उसको ढूंढें, जिससे कि हमारे कम टाइम में ज़्यादा क्वेश्चन हल हो पाए। ठीक है, इस चीज़ को याद रखिएगा दोस्तों, यही तरीका है गद्यांश को पढ़ने का, अदरवाइज गद्यांश में बहुत टाइम बर्बाद होता है। और ये आपको पता है कि आपको एक सौ पचास क्वेश्चन कितने मिनट में करने हैं, एक सौ बीस मिनट में करने हैं। तो एक क्वेश्चन आपको जो है वो करने के लिए एक मिनट भी नहीं मिला है, लेस देन वन मिनट में आपको एक क्वेश्चन सॉल्व करना है। इसमें रीजनिंग भी है, इस चीज़ को भी ध्यान रखिए, रीजनिंग में टाइम लगता है तो उस टाइम को सेव करते हुए चलना है। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन, अगर वीडियो अच्छी लग रही है दोस्तों तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा दोस्तों। इसी तरह की जो लास्ट ईयर के पेपर है वो लेके आऊँगी, इसके साथ साथ टेस्ट सीरीज भी लाऊंगी। अब इतना टाइम नहीं लग बचा है कि आप किसी चीज़ को डिटेल में पढ़ें, आप केवल रिवीजन करिए, इस टाइप की टेस्ट सीरीज़ लगाइए जिससे कि आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हल कर पाएँ कम से कम टाइम में, है ना। अपने आप को कॉन्फिडेंट बनाइए और पेपर को जल्दी से जल्दी हल करने का तरीका सीखिए। अब ये इतना टाइम बचा है तो vdo का री एग्ज़ाम होना है, उसके बारे में बता रही हूँ यहाँ पे मैं, ठीक है दोस्तों। और जो अभी जिला पंचायत, जिला पंचायत जो अधिकारी की, जिला पंचायत अधिकारी नहीं दोस्तों, gram_panchayat_adhikaari की जो वैकेंसी निकली है उनमें तो अभी खैर एग्ज़ाम की डेट ही नहीं आई, लेकिन VDO RE-EXAM के बारे में मैं आपको बता रही हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे पूछा है कि किसके, किससे रहित राज किस काम का, तो किससे रहित राज किस काम का, तो ये पहली पंक्ति में यहाँ पे लिखा है देखो कि अपने प्रियजनों से रहित, यानी कि अगर आप, आपके प्रियजन नहीं है तो वो राज्य किस काम का। ऐसे करके अगर आप क्वेश्चन पढ़ लेंगे तो आ जाएगा। तो यहाँ पे प्रियजनों इसका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। फिर है जगत का अर्थ क्या होता है, आप अगर देखेंगे तो जगत का अर्थ जो होता है संसार होता है, आपको वैसे भी पता है और इसमें दिया भी है जगत का मीनिंग आप पढ़ेंगे तो।
फिर है निष्फल का आशय क्या है? निष्फल का मतलब व्यर्थ, कोई चीज़ हमारी व्यर्थ हो गई, निष्फल हो गई, उसका सही फल हमें नहीं मिला, ये मतलब है। सुख के खेतों को हरा भरा और प्रफुल्लित करने का अर्थ क्या है? तो जीवन को सुख में बनाना। आपके सुख के खेत जो हैं वो हरे भरे हों और प्रफुल्लित हों, तो जीवन को हरा भरा बनाने का मतलब है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखो ये है कि निम्न में से दीर्घ स्वर क्या है? तो ये क्वेश्चन मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ और आज फिर से बता रही हूँ कि दीर्घ और ह्रस्व ह्रस्व स्वर कौन कौन से ये देखिए दिए हैं। तो अगर आप ऐसे करके लिखेंगे, छोटे बच्चे जैसे पढ़ते, छोटा बड़ा, छोटी ई, बड़ी ई, है ना, छोटा ऊ और बड़ा ऊ, ऐसे लिखेंगे तो ये जो छोटे वाले सब हैं ये ये सब आपके ह्रस्व स्वर हैं, ठीक है, याद रखना। और, और इसके साथ साथ ऋ भी आपका ह्रस्व स्वर ही दिया है, जबकि ये वाले जो हैं, ये जो दिए हैं ये आपके हाँ जो हैं वो दीर्घ स्वर हैं। तो इसमें पूछा दीर्घ स्वर कौन सा, आपको पता ही है जो ये वाले हैं ये दीर्घ स्वर होगा, और जबकि ए आई ओ औ संयुक्त स्वर है, ये कल ही मैं आपको बता चुकी हूँ। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, निम्न में से अंतः अंतःस्थ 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 व्यंजन कौन से, व्यंजन के बारे में आ गया। तो अंतःस्थ व्यंजन जो होते हैं जिसमें जैसे या रा ला वा आप बोलेंगे तो आपको हलक से जैसे बोलेंगे तो वो अंतः मतलब अंदर ही अंदर बोले जाएंगे। तो ये इसमें वा जो है वो आपका अंतःस्थ ये लिखा हुआ है। देखिए आप पूरा पता है, सबसे अच्छा तरीका ये है कि वर्णमाला को अच्छे से पढ़ लीजिए, उससे संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। ये मैंने यहाँ पे ऑब्जर्व किया है बी जो VDO का एग्ज़ाम है इसमें, जिसमें हिंदी पचास नंबर की आ रही है तो बहुत ज़्यादा हिंदी आ रही है ना, तो इसलिए वर्णमाला को अगर अच्छे से याद कर लेंगे तो वर्णमाला से ही आपको काफ़ी क्वेश्चन मिल जाएंगे। मुझे लग रहा है छः से सात क्वेश्चन आपको वर्णमाला से मिल जाएंगे। तो इस चीज़ को बिल्कुल आप अच्छे से याद कर लीजिए वर्णमाला की वर्णमाला में कौन सा व्यंजन क्या कहलाता है, का च ट त, ये पा वर्ग ये कौन कौन से होते हैं, है ना, ये सब आप याद कर लेंगे तो अच्छे से याद हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो ये लिखा है य र ल व अंत अंतःस्थ व्यंजन है, और ये वाले ऊष्म व्यंजन है, श श सा और हा, श श सा और हा। ये जब आप बोलेंगे तो मुंह में से ऊष्मा निकलती है, ये होता है। जैसे आप बोलोगे शा शा और हाथ लगा के आगे देखना तो आपको गरम गरम जो भाप जैसी होती है, हवा जैसी, वो निकलती है, इसीलिए इन्हें ऊष्म व्यंजन कहते हैं, ठीक है। गा और जा जो है स्पर्श व्यंजन है, गा और जा, ठीक है, इसको याद रखिएगा। फिर लिखा है यहाँ पे अल्प प्राण व्यंजन कौन से, बहुत सारे होते हैं अल्प प्राण व्यंजन, मैं आपको यहाँ पे पूरा बता दे रही हूँ। इसमें गा है उत्तर अल्प प्राण व्यंजन का, ठीक है। जिन व्यंजनों के उच्चारण में श्वास अल्प मात्रा में निकले, कम निकले, जैसे आप गा बोलेंगे तो आपकी हल्की सी हवा निकलेगी, तो निकले मतलब आपकी जो श्वास है मुंह में से वो हल्की सी निकलेगी। जिनमें हकार जैसी ध्वनि नहीं होती है, आप जैसे लंबी देर तक नहीं बोलते हैं, इन्हें अल्प प्राण व्यंजन कहते हैं। प्रत्येक वर्ग का जैसे पहला है का है, चा है, टा है, ता है, पा, ये सारे वर्ग होते हैं ना। का वर्ग के जो होते हैं का खा गा तो इसका का, ऐसी चा वर्ग के तो इसका चा, ऐसे जो, तो इनके पहले और तीसरा क खा गा, गा तीसरा हो गया ना, तो गा, च छ जा, जा इसका तीसरा हो गया।
ऐसे तीसरे जो होंगे वो, और पांचवा जो लास्ट का होता है अणा या ये सब नामा ये, और अंतःस्था य र ल व, ये सब अल्प प्राण व्यंजन है। तो अल्प प्राण व्यंजन इतने सारे हैं, तो आप रट लीजिएगा पहला और तीसरा, ठीक है, किसी भी वर्ग का, और पांचवा, पहला तीसरा और पांचवा ये अल्प प्राण है, और इसके साथ साथ अंतःस्था जितने हैं वो आपके क्या हैं, वो अल्प प्राण है। तो ऐसे आप रट लेंगे तो ये आपको याद हो जाएगा, बस इतना ही रटने की ज़रूरत है, आपको पूरा याद हो जाएगा। निम्न में से घो घोष वर्ण कौन सा है? घोष वर्ण जो है वो जा है, जा जो है वो घोष वर्ण है। नाद की ध्वनि से जिन व्यंजनों के उच्चारण में स्वर तंत्रियां झंकृत होती हैं, जैसे झ झंकृत तो होती हैं, जैसे आप बोलेंगे जा, वे घोष व्यंजन घोष वर्ण कहलाते हैं। प्रत्येक वर्ग का तीसरा जो वर्ग आपको बताया क च है ना, क च के बाद टा आता है, फिर ता वर्ग आता है, फिर पा वर्ग आता है, इतने वर्ग होते हैं। तो इन वर्ग का तीसरा और चौथा और पांचवा, तीसरा चौथा पांचवा, यानी कि पहला दूसरा आपको छोड़ देना है। सभी स्वर्ण या र ल व और हा, ये सब घोष वर्ण में आते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को याद कर लेना, ये आप याद कर लेंगे एक बार तो आप कभी नहीं भूलेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, अब देखो ओ ओष्ठ वर्ण कौन सा है? ओष्ठ वर्ण बताना है। ओष्ठ होता है जो आप ओ, जैसे जब बोले तो ओठों का काम हो, जैसे आप बोलेंगे उ, तो ओठ जब तक आपके अपना रिएक्शन नहीं दिखाएंगे तब तक आप ओ ऊ बोल ही नहीं सकते। तो ऊ बोलने के लिए आपका ओठों के इस, ये लिखा है, दोनों ओठों के स्पर्श से बोलने वाले वर्ण ओष्ठ वर्ण कहलाते हैं। तो ऊ बोलेंगे तो ऊ ऊ में आपके दोनों ओठ जो है हल्के से स्पर्श जरूर होंगे अपना, मतलब वो आप जैसे जो बच्चा नहीं बोल पा रहा, अगर आप या नहीं सुनता, आप इस तरह से ऊ बोलेंगे ना तो भी वो समझ जाएगा कि आपने ऊ जैसा कुछ बोला। जैसे ऊ ऊ पावर के हैं, पा फा बा भा और अ आ, ये कंठ है, ये तो पता ही है। ई और ई तालव्य है, जो तालू पे लगते हैं, जैसे आप ई और ई बोलेंगे तो इस तरह से हैं, आप इसे याद कर लीजिएगा, ठीक है। ये इसलिए दिए हैं ना सब क्योंकि इनसे रिलेटेड ऐसे ई दिए तो ई बतानी बता रहे हैं ये सब, ये पूरा यहाँ पे पूरा इन्होंने वर्णन किया है। योग ऋण मैंने आपसे कहा ही था कि योग ऋण रूढ़ ये अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो मैं आपको सिखा दूंगी, वीडियो भी बना दूंगी इससे संबंधित। तो योग ऋण शब्द कौन सा है? तो योग ऋण शब्द जो है वो जलज है। क्यों है जलज भाई? तो यहाँ पे आपको पूरा दिख रहा है। जलज का मतलब क्या है? जल, जल माने पानी और पूरा, और जा, जा जो है इसमें, तो जलज का मतलब होता है ज माने, जा माने जल माने पानी और जा माने उत्पन्न, किंतु इससे कमल का अर्थ लिया जाएगा, ठीक है। तो याद रखना जलज, जलज जो शब्द है वो योग रूढ़ है। ऐसे शब्द जो यौगिक तो बनाते हैं किंतु और जब अर्थ करते हैं, अर्थ बनाएंगे अपना, तो अपने साम जो अपना उनका सामान्य अर्थ है उसे छोड़ देंगे और अपना एक विशेष अर्थ बना लेते हैं। जैसे कि जलज में ही लिखा है, जल वैसे पानी है, है ना, और जा उसमें और लगा दोगे अलग, योग ऋण का मतलब ये है कि दो आपने शब्दों को ये जोड़ दिया, जोड़ने के बाद उसने क्या बना लिया, कमल। जलज का मतलब होता है कमल, तो इसका मतलब क्या, उसने जल वाला जो अर्थ है वो छोड़ दिया, साधारण अर्थ, लेकिन स्पेशल अर्थ एक पकड़ लिया जिसे कहते हैं कमल। तो इसलिए जलज जो है वो, और जबकि दूध वाला जो है वो कॉमन सा ही है, दूध भी दूध है, दूध वाला दूध वाला ही हो गया, तो इसमें कोई ऐसा है नहीं। तो जलज है मतलब वैसे तो पानी की बात हो रही है यहाँ पर, लेकिन जैसे आपने जा को जोड़ दिया तो ये कमल बन गया, अपना अर्थ जो है उसने विशेष बना लिया। महोत्सव में संधि बताओ भाई, तो महोत्सव कल संधि आपको अच्छे से मैंने इसी इसी टाइप से बताई थी। तो महा और उत्सव होगा इसका, ठीक है, क्या होगा, महा और उत्सव। अब इसमें क्या हुआ, यहाँ पे आ लगा है बड़ा, यहाँ पे छोटा ऊ लगा है, ठीक है, और काय की बन गई, ओ की मात्रा बन गई। ओ की मात्रा बनते ही क्या हो जाता है, गुण गुण स्वर संधि। ये तो पहली बात तो ये स्वर संधि है, आप ये रट लीजिए क्योंकि इसमें ये स्वर लगे हैं तो आपको इसलिए पता चल गई। अब स्वर में भी कितने प्रकार की होती हैं आपको पता होना चाहिए। स्वर में भी जो है संधियाँ पांच प्रकार की होती हैं, ये है ना, पांच प्रकार की होती हैं। दीर्घ होती है और एक ये जो होती है गुण संधि, यण संधि, अयादि संधि, और है ना ये इतनी संधि तो होती हैं, और यण संधि, अयादि संधि और वृद्धि संधि, पांच संधियाँ हो गई नहीं हो गई। तो ये स्वर संधि में पांच संधियाँ होती हैं, तो उसमें भी ये आपकी गुण संधि है, ठीक है। मतलब स्वर संधि में भी पांच संधियाँ हो गई, उन पांच में जो गुण वाली है वो संधि ये है, ठीक है, इसको याद रखना, ठीक है। तो याद ये इस तरह से इन्होंने बता दिया और ये बताया कि सेपरेट कैसे होगा, बस ये बता, इसमें यही पूछा बच्चे तो बड़ा सरल है, इसमें सेपरेट आप कर देंगे, महा उत्सव से सी इसका सही हो जाएगा, ठीक है। बैलगाड़ी में समास बताओ कौन सा है, बैलगाड़ी में समास जो है इसका समास विग्रह आप करिए। बैल की गाड़ी, की लगते ही क्या हो गया भाई, की लगते ही आपको कल बताए थे वो कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अलग होने पर अपादान से, है ना, इस तरह से बताए थे आपको, तो ये वही है, ठीक है। तो ये जो है ये कारक कहलाते हैं ना, तो इसमें की जो है वो कारक लगा हुआ है, तो की क्या होती है, कर्ता ने कर्म को करण से है, और फिर का के की, तो इसमें कौन सा तत्पुरुष समास हो जाएगा वो, है ना। तो ये कहा जिसमें कारक लगे हों, जैसे ही आप उसको सेपरेट करेंगे, अगर उसके बीच में जैसे इसमें लगा ये बैल की गाड़ी, की लग गया है ये, तो ये वाला कारक लग गया है, तो कारक लगने से वो तत्पुरुष समास हो जाएगा, इस चीज़ को याद रखना, ठीक है। जैसे तो इस चीज़ को याद रखना, इस तरह से ये आप कर लेंगे सॉल्व। आगमन का उत्सव, वो उस आग, आगमन में उपसर्ग कौन सा लगा, उपसर्ग माने मैंने बताया था उपसर्ग और प्रत्यय बताए थे। प्रत्यय में मैंने क्या कहा था, प्रत्यय में ये पा लगा है तो यानी कि पीछे, अगर किसी शब्द के पीछे कोई आपने शब्द जोड़ दिया या कोई अक्षर जोड़ दिया और उसका नया मतलब निकल आया तो क्या हुआ, तो ये वो हो गया, उसमें प्रत्यय लगा है। और उपसर्ग का मतलब क्या हुआ कि आप किसी शब्द से पहले कुछ जोड़ रहे हैं और उसका एक नया अर्थ निकल आया, तो जो जोड़ा गया है उसे हम उपसर्ग कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे जैसे आगमन में आ लगा है, ठीक है, आ लगा हुआ पहले और फिर है गमन, है आ और गमन, इन्हीं को तो जोड़ा गया तभी वो आगमन बन गया। तो आ लगा, ये आ माने पहले लगा तो ये उपसर्ग है, और आ लगने के बाद क्या हुआ, गमन माने होता है जाना, आगमन माने हो गया आना, उसका अपोजिट हो गया वो, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे पूरा लिखा आगमन, आगमन में आ उपसर्ग लगा है। आ उपसर्ग का अर्थ होता है सीमा, और, समेत, कमी, विपरीत, ऐसे है ना। तो उपसर्ग में निर्मित अन्य अर्थ शब्द जैसे आकाश है, आकर्ष, आकर्षण है, आरंभ है, आ, आक्रमण है, आचरण है, आजीवन है, ये सब उपसर्ग लगे हैं। तो आगमन में याद रखना आ लगा हुआ है, ठीक है, उपसर्ग, ठीक है। ये चीज़ याद रखना ये है कि जब आप उसे सेपरेट करें तो अपना अर्थ अलग अलग रखें। उपसर्ग और प्रत्यय का मतलब ये है कि आप ऐसा उल्टा सीधा कोई अक्षर ना जोड़ें या शब्द जिससे कि उसे जोड़ने के बाद या सेपरेट करने के बाद कोई अर्थ ही ना रहे, ये होता मतलब, ठीक है। जैसे गमन में हमने आ जोड़ दिया तो आगमन माने हो जाएगा आना और गमन माने होता है जाना, है ना। तो ये दोनों अर्थ उसने छोड़े हैं। रसोईया का, रसोईया में प्रत्यय बताओ क्या लगा है। अब प्रत्यय का मतलब क्या है, पीछे लगा होगा। अब प्रत्यय का मतलब पीछे लगा हुआ, आप कॉमन सेंस लगाओ क्या लगा होगा, तो इसमें क्या लगा होगा भाई, या लगा है, रसोई या, रसोई या, रसोई माने किचन और या लगा दिया तो यानी कि किचन में काम करने वाली, तो दोनों का मतलब हो गया नहीं हो गया। तो ऐसे ऐसे उपसर्ग और प्रत्यय का मतलब होता है। निम्न में से कौन जो शब्द है वो तत्सम है। तत्सम और तद्भव भी मैंने बताए थे। तत्सम वो शब्द होता है जो सीधे संस्कृत से उतारे गए होते हैं, जिन्हें हम बोलते हैं बिल्कुल वैसे ही, और तद्भव होते हैं जो हम अपनी क्षेत्रीय भाषा के अनुसार उनमें थोड़ा सा मैनिपुलेशन करके अपनी बोलचाल की भाषा में उस चीज़ को बोलने लगते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे जो छ, और मैंने बता भी दिया था, जो छा से हों, छा से निर्मित हों, त्रा से निर्मित हों, इससे निर्मित हों, है ना। तो इस जो इन चीज़ों से निर्मित हो या जिनमें ऋ की मात्रा ये जो लगी हो नीचे, तो ये ज़्यादातर जो होते हैं तत्सम शब्द होते हैं। तो इसमें देखो शाह से निर्मित कौन सा क्षेत्र है, तो क्षेत्र जो है तत्सम है। जबकि हम जो खेत खेत कहते हैं, खेत का ही तत्सम है। पहले लोग क्षेत्र कहा करते थे, लेकिन क्षेत्र बोलने में थोड़ा कठिनाई होती है, तो लोग क्षेत्रीय भाषा में उसे अपना क्या कहने लगे, खेत। गधा, गाय और ये सब तद्भव हैं, जबकि गधा को संस्कृत में गर्दभ कहते हैं, गा, गाय को गौ कहते हैं, गौ माता गौ माता आप सुनते ही होंगे, और घर को गृह कहते हैं, है ना। तो ये है, देखो इनमें लगी है गृह मात्रा लगी है, ये ये ऊपर रा लगा, ऊपर रा लगाओ या नीचे लगाओ तो वो ज़्यादातर जो होते हैं तत्सम होते हैं, ठीक है। इन्हें पहचान करने का तरीका है बस ये कि कैसे भी ट्रिक से हम याद कर लें। कौन सा सब तत्व तत्व होता है जो हम नॉर्मल भाषा में बोलते हैं, तो जीव हमारा तद्भव है, ठीक है। देखो या से बना हुआ शब्द है, इसके ऊपर रा लगा है, आधा स्थान ज़्यादातर होता है ये सब, तो ये सब तत्सम में आ जाते हैं। तो ये देखो जीव है, वैसे हम जीव बोलते हैं, लेकिन रियल में जो तत्सम शब्द है जीव का वो जिह्वा है, ठीक है। जिह्वा, जिह्वा, जिह्वा बोलते कितनी कठिन होता तो जीव कर लिया। देशज, तीन प्रकार के शब्द आपको बताए थे कि चार प्रकार के बताए थे, तत्सम, तब तत्व और देशज और विदेशी। पिछली वीडियो में बताए थे। तो देशज इसमें कौन सा है? कटोरा देशज शब्द है, ठीक है। घोड़ा घोड़ी, घोड़ा, गोबर, हल्दी ये नहीं है। तो ये देश देशज शब्द कटोरा है। वे शब्द जिन्हें विभिन्न बोलियों या भारतीय भाषाओं में हिंदी में आए हैं और जिनका स्रोत हमें पता नहीं है, उन्हें हम देशज शब्द कहते हैं कि आए कहाँ से हैं। जैसे जूता, कटोरा, खिचड़ी, पगड़ी, डिबिया, तेंदुआली, ये जो शब्द हैं ये आए कहाँ से हमें पता ही नहीं, तो इन्हें हमने क्या कह दिया, देशज शब्द हैं। लोगों ने अपनी भाषा में, बोलचाल भाषा में खुद ही बना लिए हैं, ये आए कहीं से नहीं है। अब देखो आगे कौन सा शब्द विदेशी है, <clears throat> तो इसमें टिकट जो है <clears throat> वो विदेशी शब्द है, अंग्रेजी भाषा का आपको खुद ही पता है, ये विदेशी शब्द है। मयूर जो है वो तो तत्सम है और मोर जो है वो तद्भव होता है मयूर का, है ना। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। निम्न में से संज्ञा शब्द, संज्ञा शब्द इसमें पूछ रहा है कौन सा है, तो संज्ञा शब्द बताओ जो किसी उसका बोध कराते हैं। तो सभा जो है किसी वस्तु, व्यक्ति या उसका बोध कराते हैं। आपने परिभाषा बचपन से ही पढ़ी होगी, है ना। वस्तु, व्यक्ति या स्थान का बोध कराने वाले शब्द जो है संज्ञा शब्द कहलाते हैं। अब संज्ञा में भी बहुत सारे हैं, तो ये सभा लिखा है, सभा में समूह होता है, ग्रुप होता है, तो ये समूहवाचक संज्ञा है, ये भी इन्होंने बता दिया। जैसे दल है, गिरोह है, गुच्छा है, कुंज है, मंडल है, ये सब समूहवाचक संज्ञा होती हैं। पिछली वीडियो में भी आया था एक क्वेश्चन। सर्वनाम क्या होता है? जो संज्ञा के स्थान पे स्थान यूज होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? सर्वनाम कहते हैं। जैसे कौन, कौन, वह, तुम, मैं, ये सब क्या होते हैं? सर्वनाम है। तो इसका उत्तर डी हो गया। ज़्यादा देर करने से कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि ये सब तो आप पहले ही से पढ़े हुए होंगे, बस रिवीजन के लिए है। कौन, मैं, तू, आप, मैंने ये बताया ही था, तो ये सब सर्वनाम है। निम्न में से विशेषण बताओ, जो विशेषता बताते हैं वो विशेषण होते हैं। तो विशेषता कौन बता रहा है भाई? तो यहाँ पे क्या उचित, ये उचित नहीं है, ठीक है, तो ये विशेषण हो गया, ठीक है, याद रखना। उचित विशेषण, उचित शब्द विशेषण है, गुणवाचक विशेषण है, गुण बता रहा है। जिस शब्द में संज्ञा की गुण, दशा, स्वभाव आदि लक्षित होते हैं वो गुणवाचक विशेषण होता है, संज्ञा के साथ लगाओ, ठीक है। प्रेरणार्थक क्रिया क्या है इसमें? प्रेरणार्थक क्रिया बताओ कौन सी है? तो गिराना है, ठीक है, चमकना, देना, उठाना, उठना, ये सब जो है वो नहीं है। प्रेरण गिराना प्रेरणात्मक क्रिया है। जिन क्रियाओं में इस बात का बोध हो कि कर्ता स्वयं कार्य न करके किसी दूसरे से कार्य कराने के लिए प्रेरित कर रहा है, वो प्रेरणार्थक है। दूसरे से कार्य कराने की हम बात करेंगे वो प्रेरणार्थक है ना। प्रेरणा दूसरे को दे देते हैं, जबकि चमक रहा है खुद, उठ रहा है खुद, दे रहा है खुद, लेकिन गिराना, कराना, ठीक है, सुलाना, तो ये सब क्या हो जाएंगी? प्रेरणात्मक हो जाएंगी। अव्यय, अव्यय कौन से हैं? तो अव्यय जो है इसमें ठीक, ठीक जो है अव्यय है, और यहाँ पे कल भी आया था प्रश्नगत विकल्पों में ठीक अव्यय है। ऐसी क्रिया विशेषण जो किसी दूसरे शब्दों के मेल से नहीं बनते हैं मूल क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जैसे ठीक है, दूर है, अचानक है, फिर है, नहीं है, ये दूसरे क्रिया विशेषण से नहीं बन रहे हैं तो ये अव्यय कहलाएंगे।
पक्षी का पर्यायवाची सबको पता है, विहग, कविताओं में विहग विहग सुनते होंगे आप, ठीक है। और मीन तो मछली का होता है, आपको पता ही होगा। तो ये पूरा यहाँ पे लिखा है, पक्षी के पर्यायवाची विहग है। और भी पक्षी के हैं, खग, पखेरु, परिंदा, अंडज, ठीक है, क्योंकि ये अंडा देती हैं। भूधर, पर्वत और मीन, भूधर भूधर, पर्वत और मीन मछली के पर्यायवाची हैं, ठीक है। नहीं, भूधर और पर्वत ये ये दोनों नहीं, मी, मीन तो मुझे पता मछली का, ये भी देख के मैं आपको बता दूंगी, ठीक है। अगला है जटिल का विलोम क्या होगा? जटिल का विलोम क्या होगा? जटिल का विलोम सबको पता है, सरल होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि इजी भी है। जो देने योग्य है, जो आपको देने योग्य है, इसके लिए क्या शब्द होगा बताओ? छब्बीसवां है ये, जो देने योग्य है इसके लिए क्या शब्द होगा? तो मैं पहले ही सोच रही थी दे, दे जो होगा वो इसका अर्थ होगा, ठीक है। दे जो है इसका उत्तर है, देने योग्य है, ठीक है। पीने योग्य है वो पेय पदार्थ कहलाता है, जो गाने योग्य है वो गेय कहलाता है, ठीक है। इस चीज़ को याद रखना, क्योंकि नए नए इसमें जो बातें मिल रही वो आपको बताती चल रही है। दी, दिन और दीन दो शब्द युग में दिए हैं, इनके सही उत्तर बताने हैं। तो दिन माने क्या होता है? दिवस, और दीन माने क्या होता है? गरीब होता है, बड़ा दीनहीन है कहते हैं, तो ये उत्तर आ गया यहाँ पे। कौन सा शब्द है जिसके बहुत सारे अर्थ निकलते हैं? तो अंबर जो है इसके बहुत सारे अर्थ निकलते हैं, ठीक है। अंबर का मतलब होता है कपड़ा, आकाश, कपास, मेघ, सब होता है। तो अंबर के बहुत सारे अर्थ हैं। एक शब्द जो है अनेकार्थी जो होते हैं, जैसे कनक कनक ते सौगुनी सुना होगा ना, धतूरा कोना वो सोना दोनों होता है। निम्न में से निम्न निम्न वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो इसमें जो परीक्षा है वो शुद्ध है, ठीक है। परीक्षण भी गलत लिखा है, पूज्य नहीं होता, पूज, पूज्य होता है, पूज्य नहीं होता, ठीक है। प्राण नहीं होता, प्राण होता है, ठीक है। ऐसी परीक्षा में बड़ी की मात्रा लगेगी परीक्षण में, ठीक है। इस चीज़ से ये देखो यहाँ पे दिखा रहे हैं, दिखा भी रहे हैं ये, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छी लग रही है दोस्तों तो लाइक कीजिएगा। मैं कोशिश यही कर रही हूँ कि वीडियो को जल्दी से जल्दी समाप्त किया जाए, जिससे कि आपको ज़्यादा वो ना हो कि बहुत लंबी वीडियो नहीं लगे। निम्न निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द कौन सा है? तो अशुद्ध शब्द जो है प्रमाणिक है ये। तो प्रमाणिक अशुद्ध शब्द क्यों है बताओ? इसे प्रामाणिक कहते हैं। क्या कहते हैं? देखो हम लोग छोटी छोटी गलतियाँ हम कहेंगे अरे प्रमाणिक ही बोलते हैं, प्रा, प्रामाणिक बोलते हैं, ठीक है। ये प्रादेशिक है, ऐसी ये प्रामाणिक है, माधुर्य है, व्याप्त है, ये सही है, तो प्रमाणिक गलत है, गलत है। अगला है निम्न में से अधिकरण कारक, कारक देखो आ गए, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए। अधिकरण में मे पर आता है, तो अधिकरण ये हो गया, इसमें पर आएगा, ठीक है। तो ये पूरा यहाँ पे आप पूरे पढ़ लीजिएगा, आठ कारक हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से पुल्लिंग पुल्लिंग शब्द छापना है, छांटना है आपको, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। तो बोल के आप देख लेंगे, क्षमा मांगी, घटना हुई, कौन सी रीति है, क्षेत्र क्या था। बोलते वक्त आप देख लेंगे तो आपको मैंने पिछली बारी बताया, आपको जैसी लगे कि स्त्रीलिंग की तरह बोल रहे हैं तो वो स्त्रीलिंग है, पुल्लिंग की तरह बोलेंगे पुल्लिंग। जैसे क्षमा मांगी तो ये फीमेल जैसा हो गया। स्त्रीलिंग शब्द अब इसमें से आपको बताना है। मुझे बहुत दुख हुआ, लेख लिखा किसी ने, स्पर्श किया, ठीक है। गरिमा लेकिन फीमेल है, हम्म, उसकी इतनी गरिमा थी, इस तरह से है ना। किसका प्रयोग सदैव बहुवचन में होता है, इसको भी याद कर लीजिए। दर्शन का होता है, ऐसा नहीं तुम्हारे दर्शनों को गए, है ना, तो हम हमेशा बहुवचन में उसको यूज़ करते हैं, ठीक है, एक वचन नहीं, ठीक है। उसके दर्शन किए ऐसे बोलते हैं हम लोग, है ना। तो ये इसलिए हम बहुवचन में होता है। जैसे वो लोग थे, प्राण थे, उसके प्राण निकल गए। प्राण हमने देखे थोड़े ही कितने हैं, लेकिन हम कभी कभी किसी कहते हैं ना, प्राण बचा के भागो अपने, अपने, अपना प्राण नहीं कि उसका प्राण निकल गया, ऐसे नहीं बोलते। आंसू आया उसे, ऐसे नहीं बोलते, आंसू आए, ठीक है। इसके कितने दाम हैं, ऐसे नहीं कहते कितना दाम है इसका, वो तो अपनी क्षेत्रीय भाषा में बहुत से कर लेते हैं ना, ठीक है। तो इस तरह से जो कुछ बहुत से शब्द हैं जिन्हें हम हमेशा प्लूरल में यूज़ करते हैं। निम्न में से भूतकाल का उदाहरण, भूतकाल का उदाहरण कौन सा है? मैं जाता हूँ, बिल्कुल नहीं, ठीक है। राम, राम घर गया था, वह आ रहा है, ये भी नहीं, वह पढ़ेगा, फ्यूचर है, ये भी होगा इसका, ठीक है। भूतकाल मतलब जो काम हो चुका है। निम्न में से भाववाच्य, भाववाच्य कौन सा है? भाव जिसमें दिख रहे हैं, तो भाव में भी मोहन, मोहन से बैठा नहीं जाता, यानी कि उसके भाव हैं, उसके प्रॉब्लम है उसको। अगला है निम्न में से कौन सा वाक्य मिश्र है? मिश्र वाक्य भी आया था उस दिन, तो मिश्र वाक्य कौन सा है? मिश्र वाक्य है जब सवेरा हुआ तब हम लोग बाहर गए, ठीक है, मिले हुए वाक्य, एक वाक्य से दूसरा वाक्य, ठीक है। और इसमें उपवाक्य और उपप्रधान जो होगा, पहला वाक्य जो होगा वो प्रधान होगा। हम जब सवेरा हुआ तभी बाहर गए, सवेरा नहीं होता तो बाहर नहीं जाते, यानी कि ये प्रधान है, ठीक है, इस चीज़ को याद रखना। मैंने विद्या, मैंने विद्यालय जाना है, इसमें अशुद्ध क्या है, ठीक है, बताओ। मैंने विद्यालय जाना है तो यहाँ पे होगा मुझे विद्यालय जाना है, यही गलत है ना, तो यहाँ पे ये गलत है। प्रश्न, प्रश्न चिन्ह कौन सा है इसमें? प्रश्न चिन्ह सबको पता है भैया, आंख बंद करके भी बता देंगे आप लोग प्रश्न चिन्ह कौन सा है। पूर्ण विराम जो है वो ये होता है, जबकि क्या होता है अर्ध विराम ये होता है, और ये विस्मय आदि होता है, जैसे आह ये क्या हुआ, इस तरह का ना। आसमान फट जाना, मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो आसमान फट जाने का अचानक आफत आ गई हमारे पास, ठीक है, ये अर्थ है। स्वावलंबी होने के लिए सही मुहावरा क्या है कि हम स्वाव अपने पैरों पे खड़े होना, यही होता है ना, स्वावलंबी बनो तो अपने पैरों पे खड़े होना, ये है स्वावलंबी का। बोए पेड़ बबूल के आम कहाँ से हों, इसका मतलब क्या है कि कर्म तो आप सही कर नहीं रहे हो और फिर कह रहे, कह रहे हो कि हमें सही मिले, तो जैसा कर्म करोगे वैसा ही तो फल मिलेगा भाई। तो पेड़ बबूल का बोओगे तो कांटे ही मिलेंगे, ये थोड़े कि फल मिल जाएंगे। लाभ ही लाभ का आ, सही लोकोक्ति क्या है? पांचों उंगलियां घी में होना, पांचों उंगलियां घी में है भैया, उन्हें तो लाभ ही लाभ हो रहा है चारों तरफ से।
मूल पाठ की व्याख्या के साथ अनुवाद क्या कहलाता है? तो ये व्याख्या अनुवाद कहलाता है, ठीक है। मूल पाठ का व्याख्या के साथ अनुवाद व्याख्यानुवाद कहलाता है। अगला है, ब्रज हिंदी की किस उपभाषा के अंतर्गत आता है? तो पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आता है ब्रज, ठीक है। हिंदी के भी आप भाषाएं पढ़ लेना कहाँ से आई हैं, पाली भाषा, संस्कृत भाषा, फिर उसके बाद जो है अपभ्रंश, अपभ्रंश के भी डिवीज़न है बहुत सारे, पश्चिमी भाषा, ये सब भाषा पढ़ लीजिएगा, भाषा से संबंधित भी क्वेश्चन आएंगे। देखो पश्चिमी हिंदी से शामिल है उपभाषाएं ब्रज, कन्नौजी, बुंदेली, खड़ी बोली और राजस्थानी, ठीक है। पूर्वी हिंदी से शामिल है अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी और बिहारी, ठीक है। इस चीज़ से बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं इसके संबंध में। तो भाषा और वर्णमाला दोनों पढ़ लीजिएगा, क्वेश्चन अच्छे आएंगे, ठीक है। अमेंडमेंट के लिए सटीक सटीक हिंदू क्या होगा? अमेंडमेंट, अमेंडमेंट आपको पता ही है, आपने अगर पॉलिटी पढ़ी है संशोधन होता है ना, इतने बयालीसवां अमेंडमेंट, ये सब। सूरसागर के रचयिता, ये भी आप आंख बंद करके बता देंगे, सूरसागर लिखा है तो सूरदास हैं इसके, ठीक है। रीतिकाल का कवि कौन है? रीतिकाल का कवि बिहारी जी थे। बिहारी की कविताएं आपने रीतिकाल की पढ़ी होंगी, जब बिहारी जी को पढ़ा होगा तब, तो वो रीतिकाल के कवि थे। और बिहारी सतसई थी, जयशंकर प्रसाद हैं, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हैं, सुमित्रा नंदन पंत, ये सब छायावाद के कवि थे। हिंदी आपने पढ़ी होगी, हिंदी ज़रूर पढ़ी होगी, क्योंकि हम लोग हिंदी जो है वो देखो बच्चे टेंथ तक तो बहुत अच्छे से पढ़ते हैं हिंदी, है ना, कि हिंदी में क्या क्या आने वाला है सब आते हैं, ये कौन से छायावादी कवि हैं कौन से नहीं है ना, तो इसलिए आप इस चीज़ से तो नहीं बच सकते दोस्तों, है ना। हाँ, उसने कहा था कहानी के लेखक हैं, उसने कहा था कहानी के लेखक कौन है ये, तो इसको याद कर लीजिएगा, चंद्रधर शर्मा गुलेरी हैं, उसने कहा था, ठीक है। ये शायद किसी किताब में भी थी, हम लोगों ने पढ़ी थी। उर्वशी किसका काव्य है? तो उर्वशी जो है वो रामधारी सिंह दिनकर का है। इसके ये पढ़ लीजिएगा, हिंदी की जो रचनाएं हैं जितनी भी, ये पढ़ लीजिएगा, ठीक है। रामधारी सिंह, इनकी अन्य रचनाएं जो हैं रश्मि रथी, होंकार, कुरुक्षेत्र, परशुराम की प्रतिज्ञा और हाहाकार, ये रामधारी सिंह दिनकर की हैं। थोड़ा ट्रिक लगा के करेंगे ना, जैसे राम राम जी ऐसे याद कर लो, राम राम जी की जो थी रथ निकला था, हुंकार लोग मचा रहे थे, कुरुक्षेत्र में लड़ाई हुई थी, इस तरह से आप याद कर लेंगे ना तो आपको याद हो जाएगी, अच्छा रामधारी सिंह दिनकर की ये हैं। इसके साथ चंद्रधर शर्मा गुलेरी की भी बता दे रही हूँ, घंटाघर, धर्मपरायण रीछ, पाठशाला, बुद्धू का कांटा, सुखमय जीवन, हीरे का हीरा, ठीक है, ये इनकी हैं, किसकी? चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी की। अब देखो पचास क्वेश्चन तो ये हो गए। अब अब आ जाते हैं हम लोग किस पे, अब आ जाते हैं यहाँ पे रीजनिंग पे। ये रीजनिंग का चल रहा है ना, सामान्य बुद्धि परीक्षण इसे हिंदी में कहते हैं। रीजनिंग का क्वेश्चन जो है मैं जल्दी जल्दी आपको बताती रहूँगी, एक दो क्वेश्चन अगर उससे रिलेटेड होंगे तो आप अपने आप भी कर लीजिएगा। अब इसमें क्या है, इसमें अगली संख्या पूछी है तो अगली संख्या में आप लगा लो कि अगर हमने यहाँ पे ये तैंतीस कैसे आया, बारह दूनी छब्बीस, बारह बारह दूनी बारह दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस, छत्तीस में तीन करें यानी कि तीन से हमने गुणा करिए, फिर तीन माइनस कर दिए। यही सीक्वेंस अगर इधर भी चल रहा है यानी कि क्या तैंतीस या निन्यानवे होता है, यानी कि तीन से हमने इसे भी गुणा करी और माइनस तीन करा तो छियानवे आ गया, तो यानी कि यही सीक्वेंस चल रहा है। देखो ये इसमें दिखा रहे हैं कि तीन से पहले आप गुणा करेंगे फिर माइनस तीन करेंगे तो ये आ जाएगी। इस वैल्यू में जब तीन से गुणा करेंगे और माइनस करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी। ऐसे ही आप सीक्वेंस चलाएंगे वो वैल्यू आ जाएगी। तो इसका उत्तर कौन सा आ जाएगा, इसका उत्तर बी आ जाएगा। ठीक है, आप देख लीजिएगा इसका उत्तर बी है, ये है। ठीक है, इस तरह से रीजनिंग बहुत ईजी होती है। अगली संख्या इसमें भी पूछी है, अनुक्रम में अगली संख्या कौन सी होगी। अब इसका भी सीक्वेंस देख लो आप कि क्या हुआ है। तो चार दूनी आठ, चार दूनी आठ प्लस वन है, और फिर तीन से, हाँ तो ये यहाँ पे, यहाँ भी सीक्वेंस यही है कि पहले दो से गुणा करी प्लस वन, तीन से गुणा करी, मतलब गुणा भी इनकी बढ़ती जा रही है और बस वन में प्लस है और प्लस प्लस करते हुए आगे बढ़ते हुए चलना है। तो इसमें दिखाना है, तो यानी कि आपकी जो संख्या है इसमें भी बी उत्तर है। बस आप सीक्वेंस कैसे भी लगा लीजिए कि, कि आगे संख्या कौन सी है। ऐसी ये वाली है, इसमें पहले तो आप ये अल्फ़ाबेट देख लो, अल्फ़ाबेट में क्या सीक्वेंस चल रहा है, फिर आप नंबर में देख लेना, है ना, यही देखा जाता है। तो यहाँ पे देखो, देख रहे हैं अल्फ़ाबेट में क्या है, अल्फ़ाबेट में देखो चार प्लस करा है, बी में चार जोड़ा एफ आएगा, फिर एफ में जब हम, तो यहाँ पे पूरा दे रखा है ऐसे करके, तो यही जो सीक्वेंस है वो चला है। और इसमें क्या करा है, दो की गुणा चार से करी, दो चौक आठ हो गया। अब इस एफ में जब हम चार जोड़ेंगे तो जी एच आई जे, तो जे आ जाएगा, और इसमें जब आठ से हम चार की गुणा करेंगे तो ये बत्तीस आ जाएगा। ऐसे ही जे में जब चार जोड़ेंगे के एल एम एन आ जाएगा, और बत्तीस में हम चार से गुणा करेंगे तो या ऐसे ही एन में चार जोड़ेंगे क्या आएगा, एम एन ओ, वो N O P Q R आएगा, तो आर ऑब्वियसली आएगा, तो आर वाले देख लो, आर वाले चारों ही हैं। अब इसमें नंबर का देख लो, नंबर में बी आ रहा है इसका उत्तर। ठीक है, ऐसे करके करेंगे आप तो हो जाएगा। रीजनिंग बहुत ईजी है, बस दिमाग लगाने की बात है। निम्नलिखित अनुक्रम में अगला अक्षर समूह कौन सा आएगा, B A G C A B. तो क्या करा है इन्होंने कि बी ए जी को उल्टा कर दिया, फिर डी ए ई है तो ई ए डी कर दिया। अब इन्होंने बी ए सी लिया, सी के बाद डी वाला ले लिया, अब यहाँ पे ई वाला आना चाहिए, है ना, सी मतलब ई क्या एफ वाला आना चाहिए, एफ वाला आएगा ऑब्वियसली, क्योंकि यहाँ पे सी ख़त्म हुआ ना तो इन्होंने डी लिया था। अब जब यहाँ पे ई ख़त्म हुआ है ये वाला तो यहाँ पे एफ आएगा, बी होना चाहिए उत्तर। देखो बी है उत्तर, बस कुछ करने की जरूरत नहीं। ऐसा आप दिमाग लगाएंगे तो आपका होता चलेगा, इतना बड़ा आपको ये सीक्वेंस करना भी नहीं पड़ेगा। ये सब देख के तो और डर सा लगता है कि कैसे सॉल्व हुए हैं। अपना दिमाग लगाइए आप रीजनिंग में कि आप किस तरह से सॉल्व कर पा रहे हैं। ये देखो ये पूरा दिया है, अल्फ़ा न्यूमेरिक क्रम दिया हुआ है इसमें। अब इसमें इन्होंने पूरा इसमें सीक्वेंस दिया हुआ है अपना पूरा, एट the rate of इतना, ये इतना, ये इतना, ऐसे करके दे रखा है पूरा, ये is equal to ये है। तो यहाँ पर ये पूरा पूछ रहे हैं। तो संख्या दो के बाद एक विषम संख्या कितनी बार आती है, ठीक है, संख्या दो के बाद एक विषम संख्या कितनी बार आती है, तो इसमें इसको आप देख लीजिएगा, इसका उत्तर है चार, चार बार लिखा विषम संख्या कितनी बार आती है, ठीक है।
तो इस चीज़ को इस तरह से आप अपना दिमाग लगा के हल करेंगे। पूरा यहाँ सॉल्व भी करके दिखाया है इन्होंने, जब सॉल्व करके दिखाया तो आप इसको पूरा देख लेना, ठीक है। विषम संख्या दो दूसरे से विभाजित नहीं होती, वो विषम कहलाती है। अब इसमें इन्होंने सर्च कर लिया पूरा कौन कौन सी विषम संख्या है। जब इन्होंने पूरा ये सर्च कर लिया इसमें पूरे में, और फिर देख लिया कितनी कितनी विषम संख्याएं उन्हें दिख गई, चार विषम संख्याएं हैं, ठीक है। तो बस उनका उत्तर आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या हुआ है, इन्होंने चार विषम संख्याएं और दो के बाद पूछा है, ये पूछा नहीं है कि क्या लिखा है, दो के बाद, दो के बाद, अब दो के बाद वाली देखनी है, ठीक है। दो के बाद वाली ये ऐसे करके ना, और दो के बाद वाली ये ऐसे करके, इस तरह से देखना आपको दो के बाद कौन कौन सी हैं। तो आप जब सब दो के बाद वाली सब ऐसे करके मार्क कर लीजिएगा और फिर आप इसमें पता कर लेंगे कि कौन सी विषम वाली है, बस वही आपको आ जाएगा। तो ऐसा कोई टेंशन नहीं है इसमें। फिर इसमें पूरा यहाँ पे लिखा है कि संख्यात्मक क्रम का अध्ययन करें, निम्न प्रश्नों का उत्तर दें। यदि ए यदि एक प्रत्येक विषम अंक से घटाया जाए, इसमें से विषम अंक देख लो, उसमें से एक घटाया जाए तो एक प्रत्येक और एक प्रत्येक सम अंक में जोड़ दिया जाए, सम में जोड़ दो, तो नवनिर्मित अनुक्रम में निम्न में से कौन सा नंबर आएगा। पूरा आपको वो पढ़ते हुए इसका उत्तर आ रहा है एट नाइन एट, ठीक है। हाँ यही आ रहा है। तो ये देखो इन्होंने कर दिया पूरा, यहाँ पे ये किया है इन्होंने, इन्होंने क्या किया कि ये सम और विषम का पूरा देख के अब पूरा सॉल्व करते हुए चले गए, ठीक है। तो इसमें यही सब देखना होता है बस, और ऐसा कुछ वो नहीं है। अब यहाँ पे चिन्ह बदल दिए, पिछली बार भी आया था, अगर गुणा का, यदि गुणा का अर्थ योग है यानी कि प्लस का चिन्ह बना देना है, भाग का अर्थ घटाओ यानी कि भाग वाले को माइनस का चिन्ह बना देना है, प्लस का अर्थ इन्होंने गुणा बना दिया, इसको गुणा बना दिया, तो माइनस का भाग बना दिया, तो क्या होगा, यानी कि ये चिन्ह बदल दो, प्लस का इन्होंने क्या किया, इसको गुणा बना देना है, है ना, और माइनस वाले को इन्होंने क्या किया, माइनस वाले को इन्होंने भाग का बना दिया, ये भाग का बन गया, भाग का चिन्ह ऐसी तो होता है, और भाग वाले को इन्होंने माइनस का बना दिया, गुणा वाले को इन्होंने प्लस बना दिया, भाग वाले को ये इस तरह से ऐसे बना देंगे, चिन्ह आप बदल दीजिए, फिर सॉल्व कर लीजिए इसको। सॉल्व बॉडमास के थ्रू सॉल्व करना, इसको भी याद रखिएगा, जो बॉडमास वाला फार्मूला होता है, पहले divide, multiplication, addition and subtraction, ऐसे देखो इन्होंने चिन्ह ही बदल देंगे और चिन्ह बदलते ही बॉडमास का देखो लिखा भी पूरा फार्मूला लगाते हुए इसको हल कर लेंगे, उत्तर आ जाएगा। तो इसमें ऐसा कोई कठिन वो नहीं है। अगला है कि बस ये सोचिए कि पेपर आपको अच्छे से करना है और सारे क्वेश्चन आपको आते हैं और सारे बच्चे आपके जैसे ही हैं, एग्ज़ाम करते वक्त ये सोचिएगा, तब आप पेपर अच्छा कर पाएंगे। समीकरण को सही बनाने के लिए दो संकेतों की अदला बदली करनी पड़ेगी, ठीक है, यानी कि हमारा उत्तर माइनस वन आना चाहिए। तो कौन से ऐसे संकेत हम इधर उधर करें कि हमारा उत्तर माइनस वन आ जाए। तो इन्होंने क्या करा, आर एच एस और एल एच एस ले लेंगे बॉडमास के नियम से, आप संकेत बदल के देख लीजिएगा, माइनस वन उत्तर आ रहा है, इसका मतलब कौन सा चिन्ह हम इस इस इसमें बदलें, इसमें इतने में कि माइनस वन हमारा उत्तर आ जाए, है ना। तो इस तरह से आप सॉल्व कर लीजिए इसको, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि अंग्रेजी शब्दकोश के अनुसार लगाना जो डिक्शनरी में होते हैं, ठीक है, याद रखना डिक्शनरी की बात हो रही है यहाँ पे।
डिक्शनरी में जो होते हैं, डिक्शनरी में याद रखना पहले आर से होंगे, आर के बाद फिर आर के साथ ए जुड़ेगा, आर के साथ क्या जुड़ेगा, बी जुड़ेगा, ऐसे करके जुड़ेंगे। तो आप देख लो आर ई आर ई सब हैं, आर ई वाले सब हैं। अब आर ई के बाद तीसरा अक्षर देखो, तीसरा अक्षर कौन सा पहले आएगा, तीसरा अक्षर कौन सा, जी आएगा, तो ये नंबर एक पे रहना चाहिए। जी के बाद कौन सा आएगा, जी के बाद एम आएगा, है ना, है ना, यही तो होगा। तो इस तरह से आप यानी कि छः पाँच आएगा पहले, छः छः तीन, छः तीन सब में आ रहा है। तो इस तरह से आप पूरा देख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ये देखो है ये, ये पूरा, तो ये सीक्वेंस बनेगा। बस डिक्शनरी में दिमाग लगाना कि किस तरह से आपको अल्फ़ाबेटिकली देखने को मिलता है। अब ये लिखा है टर्बुलेंस शब्द में पहला लेटर अंतिम लेटर के साथ बदलता है, पहले लेटर को अंतिम लेटर के साथ बदल देना है, दूसरा लेटर नौवे के साथ, दूसरे को नौवे के साथ बदल देना है। तो नवनिर्मित शब्द में बी के बी के बाद कौन सा लेटर आएगा, पूरा आप बदल के देख लो। ये इन्होंने दस हैं इसमें, अब इन्होंने पहला इससे बदल दिया, इसको बदल देंगे, ये देखो यहाँ पे पूरा बदलेंगे, देखो उल्टा कर देंगे, कर दिया, सबका एक दूसरे से बदल दिया। अब उन्हें पता चलेगा कि बी के साथ कौन सा आएगा। इसी तरह से आपको बदल देना है और आप बता देंगे बी के साथ कौन सा आएगा, आर आएगा। अब यहाँ पे लिखा है विक्ट्री प्लान शब्द में निम्न व्यंजनों को पहले वर्ण, पह, सबसे अच्छा तरीका है इनको अच्छे से पढ़ना। वर्ण क्रम में व्यवस्थित किया जाता है, फिर सभी स्वर्णों को वर्ण को वर्णाक्रम में व्यवस्थित किया जाता है। कौन सा बी के बाएं और चौथे, बी के बाएं से चौथे के दूसरे स्थान पे होगा, तो इसको भी वही सीक्वेंस में लगा कर ये ऐसे कर लेंगे, ठीक है। ये आप देख लेना इसको, ठीक है। अगला है निम्न, यहाँ पे निम्न निश्चित कूट भाषा में निम्नलिखित प्रति घड़ी के समय का प्रतिनिधित्व करते हैं। प्रतिशत का मतलब है कि घंटे की सुई या मिनट की सुई दो पर है, ठीक है। इन्होंने चिन्हों को नंबर बता दिया है। प्लस का मतलब है कि घंटे या मिनट की सुई पाँच पर है, ठीक है। क्वेश्चन मार्क का मतलब है कि ये तीन पर है। ऐसे इन्होंने सारे चिन्ह से संबंधित बता दिया है कि कौन सा किस पर है। पूरा यहाँ पे देखो कितना बड़ा सवाल है। फिर इन्होंने यहाँ पे पूरा लिखा है इस सवाल को, और फिर इसको देखो यहाँ पे उत्तर का इसको हल किया है, ये आप देख लीजिएगा। और फिर इसको हल करने के बाद देखिए कितना बड़ा क्वेश्चन इन्होंने इसको सॉल्व किया है, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन अगर आपको डिले हो रहे हैं तो इनको छोड़ना ही प्रेफर करना, मैं आपको बताऊं। निश्चित कूट भाषा में यहाँ भी बिल्कुल वैसा ही सवाल दिया है कि इसको हम ये बोलेंगे, इसको हम ये बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे, तो उत्तर क्या आएगा इसका। तो इसको भी इन्होंने हल किया है, ठीक है। इसको आप देख लीजिएगा एक बार, आपको अगर समझ में आ जाता है तो ईजी हो जाएगा, ठीक है। एक निश्चित कोड में लॉन्गर को, हम लॉन्गर को ये लिख रहे हैं, तो टाइगर को क्या लिखेंगे। अब आप देख लीजिए कि एल की जगह हमने क्यू कर दिया है, ओ की जगह डी कर दिया है, इनका सीक्वेंस देख लेना, इनमें कुछ ना कुछ चेंज हुआ होगा। देखो है पूरा माइनस वन माइनस वन किया है। आ, अच्छा पीछे से इन्होंने लिया आर को क्यू, पीछे वाले को इससे सीक्वेंस बनाया, लॉन्गर में आर, फिर ये वाला ई और डी से कर दिया, माइनस वन किया है। बिल्कुल कितना ईजी है देखिए, ठीक है। और फिर ऐसे ही इसमें भी कर देना आपको, टाइगर में भी फिर उल्टा ही लेंगे, इसमें भी आर में माइनस वन करेंगे, क्यू आ जाएगा, इसमें भी आपका आंसर आ जाएगा इस तरह से। ज़्यादा टफ है नहीं क्वेश्चन।
ठीक है, फिर यहाँ पे दी गई संख्याओं को ध्यानपूर्वक पढ़ो। एम प्लस एल का अर्थ है एल एम का बेटा है, पिछले कल भी क्वेश्चन था। एल एम इंटू, अब इसमें क्या करना है, केवल आपको चिन्ह देखना। अगर वो क्या पूछ रहा है क्वेश्चन, मैंने आपको बताया था कुछ नहीं करना। इसमें पूछा है ये दिखाने के लिए दो प्रतीक आएंगे, निम्नलिखित समीकरण में प्रश्न चिन्हों के स्थान पर कौन से दो प्रतीक आएंगे, ये दिखाने के लिए कि ई और ई एक्स की पत्नी है, ई एक्स की पत्नी है। ठीक है, तो पत्नी के लिए कौन सा चिन्ह है भाई, पत्नी के लिए ये है एल एम की पत्नी है, यानी कि एम माइनस एल आएगा तो एल एम की पत्नी है। तो यहाँ पे क्या होगा, ई और एक्स दिया है तो एक्स माइनस ई होगा, एक्स माइनस ई दिया है तो यानी कि एक माइनस का चिन्ह आएगा, माइनस है, है ना। फिर इसके साथ साथ क्या है, ये तो ये तो इन्होंने बता दिया निम्नलिखित समीकरण में दो प्रतीक कौन कौन से आएंगे, तो यहाँ पे पूरा इन्होंने दे रखा है, तो ये आप यहाँ पे देख लीजिएगा दोस्तों। ज़्यादा देर लगेगी अगर मैं इसको अच्छे से समझाऊंगी पूरा। ये तो मैंने आपको बताया था मेल फीमेल को अलग अलग खाने से इंडिकेट करने का, तो ये आप देख लीजिएगा और इसको सॉल्व करके देखिएगा। ठीक है, ये ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं होगा। दी हुई जानकारी को ध्यानपूर्वक अध्ययन करें, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। पूरा दिया है कि मंदिरा सिंह अपने एमबीबीएस कोर्स में टॉप किया तो वह मेडिकल पेशे के शामिल होने में अपने परिवार के सातवीं सदस्य थी। सभी परिवार के सदस्य अर्थात नाम दिए हैं पूरे। डॉक्टर के रूम में काम कर रहे हैं। तीसरी पीढ़ी के सबसे कम उम्र की मंदिरा सिंह उनसे जुड़ने के लिए तैयार हैं। पूरा इसमें दिया हुआ ये पढ़ लीजिएगा आप। तो आ, कौन किसका चिकित्सक और पूरा यहाँ पे रिश्तेदारी देखो, पूरा रिश्ते से संबंधित बहुत बड़ा क्वेश्चन है ये। ठीक है, फिर यहाँ पे ये भी क्वेश्चन दिया है, उसकी बहू है, इसका मामा है, ये भी रिश्ते वाले हैं। मैं पिछली वीडियो में सब बता चुकी हूँ दोस्तों, तो रिश्ते भी मैंने बताए थे। इसी तरह से आप जब तक ये डायग्राम नहीं बनाएंगे आप रिश्ते नहीं निकाल पाएंगे, आपको डायग्राम बनाना पड़ेगा पूरा रिश्ता निकालने के लिए इसमें। तो इस क्वेश्चन को आप देख लीजिएगा एक बार, मैं थोड़ा सा स्मॉल करके भी दिखा दे रही हूँ जिससे कि आप अच्छे से रीड कर लें। और रीड करने के बाद इसको आप इसको इस तरह का इसका डायग्राम बनाए, ये भी देख लीजिएगा। फिर ये ये भी संबंध, ये भी क्या है, निम्न युग्म जो हैं तो निश्चित संबंध साझा करते हैं। बताओ एक विकल्प सही चयन करो जिसमें शब्द जोड़ी एक ही रिश्ते को साझा कर रही है। जैसे चूहा जो है वो कृंतक दांत होते हैं, मधुमक्खी मधुमक्षा मधुमक्षियालय होती है, नाविक समुद्री जहाज से संबंधित है, होल मछली स्तन प्राणी है और बंजारा गिरोह से संबंधित है। तो इसमें सबसे सही जो है वो हेल मछली स्तनधारी से से, क्योंकि इसके हम स्तन प्राणी को लेकर इसके विकल्प को हम बता रहे हैं और सब इनका दूसरे अपने संबंध है। ठीक है, जैसे चूहे का हमने कृंतक दांत से उसकी आइडेंटिफाई करा है। ठीक है, जिन्हें बायो पढ़ी होगी उनको पता होगा। अब ये गोले वाले आ गए, ठीक है, ये पूरा कथन को सही करना। कुछ चूहे सफ़ेद हैं, कुछ सफ़ेद सुअर हैं, कुछ सभी सभी सुअर नीले हैं, कोई सुअर गधा नहीं है। तो इस समय देखो इसमें गोला बना हुआ है, गोला, ये गोला बनाना है आपको पूरा ऐसे। उन्होंने कहा कुछ चूहे जो हैं सफ़ेद हैं तो चूहे बना दिए, कुछ सफ़ेद सुअर हैं, सुअर भी बना दिए अलग। इस तरह से गोले बनाने हैं आपको। फिर कौन किससे इंटरलिंक हो रहा है सबको लिंक करना है आपको, और लिंक करने के बाद आपको पूरा इनमें कथन और कारक वाला देना है। ये पिछली वीडियो में बता चुकी हूँ मैं। तो इसका उत्तर होगा कि केवल एक ही पालन करता है ये वाला, कुछ लंबे सुअर नहीं है। ठीक है, ये है। फिर ये डायग्राम हो गया गन्ना उत्पादन से संबंधित, है ना। ये भी क्वेश्चन जो है उससे ये जो डायग्राम है, बैंड डायग्राम वगैरह मैंने आपको बताई थी, एग्जाम में आएंगे, तो ये वही डायग्राम है। 2016 में भारत में छः राज्यों गन्ना उत्पादन में निम्नलिखित का जो निम्नलिखित ग्राफ दिया गया, ये पूरा लिखा है। ये महाराष्ट्र में, आंध्र प्रदेश में, यूपी में, तमिलनाडु में, गुजरात में, एमपी में, इसमें इसमें हुआ है। फिर पूछा बीस प्रतिशत से भी कम योगदान किस में रहा है, तो बीस प्रतिशत से भी कम योगदान जो है किसका रहा है, तो ये पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है। देखो ये इसका एवरेज निकाल लेना है हमें बीस प्रतिशत का, तो यहाँ पे पूरा देखो लिखा है कि गन्ना कुल गन्ना का इतना उत्पादन पूरा जोड़ लिया गया। पूरा जोड़ने के बाद इतने का बीस परसेंट निकाला तो बीस परसेंट आया इतना। जब बीस परसेंट लगाएंगे ये वैल्यू किस में है वो देख लेंगे। तो ये वैल्यू जो है वो यहाँ पे देखो दे रहे होंगे कि इसके अनुसार जो है ये इन सब में ये वाली वैल्यू है। ठीक है, ये दी है। ठीक है, तो इस तरह से आपको निकाल लेना है। देखो उन्नीस हज़ार से कम किस किस में, इसमें है, इसमें है, इसमें है, इसमें है, तो चारों दिए होंगे, महाराष्ट्र वो सब दिए हैं, तो ये इसमें दिया हुआ है, बस यही है इसमें, बस बीस परसेंट निकाल लेना टोटल का और उत्तर देना दे देना है। निम्नलिखित पंक्ति में ये ग्राफ का वही दिया है, सात साल की अवधि में ये पूरा, ये भी ग्राफ वाला क्वेश्चन है। ठीक है, इसको भी आप देख लेना प्रतिशतता वाला और पूरा, और ये भी एक ग्राफ का इस क्वेश्चन है, ये वाला सेवेंटी टू वाला। ठीक है, ज़्यादा ही बड़े वाले क्वेश्चन अगर मैं आपको बताऊंगी दोस्तों तो बहुत देर हो जाएगी वीडियो बनाने में, बस मैं आपको क्वेश्चन दिखा दे रही हूँ जिससे कि आप वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को अच्छे से हल कर लें और उसका आंसर निकाल लें। ठीक है, क्योंकि इसमें आंसर भी दिए हैं तो आप इसमें अच्छे से आंसर भी कर लें। ठीक है, तो ये आप देख लीजिएगा क्वेश्चन, ये इसके आंसर आप कर लीजिएगा ये रीड कर करके, जिससे कि आपको अच्छे से ये आ जाए और आपको कोई टेंशन ना हो कि हाँ इस टाइप के क्वेश्चन भी आते हैं। ठीक है, इसीलिए मैं इस वीडियो में क्वेश्चन जो है वो आराम से इसको शो कर रही हूँ जिससे कि आप आराम से देख लें, क्योंकि अगर ये क्वेश्चन सारे मैं कराने लगूंगी तो ये बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी दोस्तों। तो ये जो क्वेश्चन है ये आप अपने आप ही देख लीजिएगा। फिर ये आ गया आकृति में, आकृति वाले तो आप कर ही लेंगे। आकृति में एक एम्बेडेड है, विकल्प का सही विकल्प का चयन करिए, तो इसमें ये डी वाला जो है इसमें सही बता रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही आकृति वाले क्वेश्चन है, बहुत ईजी होते हैं ये, बस ये आकृति वाले क्वेश्चन आपको एक बार देखने हैं। और पासे वाले भी मैं आपको कल बता चुकी हूँ पूरा पासे का कि कौन से पासे में क्या वो होगा, किसके साथ कौन सा लगा होगा, वो भी आप पिछली वीडियो में देख लीजिएगा। पासे वाले ये सब चित्र वाले हैं, यही वो श्रृंखला वाले आ गया क्वेश्चन कि इसके आगे कौन सी श्रृंखला आएगी वो मैं आपको बता ही चुकी हूँ, बस आपको ये लिंक देखना है। ऐसे ये वाला आ गया, ये पहले ऐसे था, ऐसे घूमा, फिर ऐसे घूमा, फिर सीधा हुआ, अब क्या ऐसे हुआ, है ना। तो इसमें अलग आंकड़े का चयन करना कि गलत कौन सा हुआ, तो गलत वाला इसमें सी बता रहे हैं, ठीक है। तो ये पूरा इसमें दिया हुआ है। इसके बाद ये पूरा श्रृंखला में अब यहाँ पे कौन सी पोजीशन पे आएंगे ये, तो इस तरह के सवाल दिए हुए हैं, ये आप देख लेना। <clears throat> रीजनिंग तो आप जितनी कर लेंगे रीजनिंग उतनी ही जो है कम पड़ जाती है, क्योंकि रीजनिंग के सवाल किस लेवल के आए कोई पता नहीं होता। लेकिन रीजनिंग इतनी ज़्यादा जो है इसमें पेपर में टफ दी है, लेकिन नॉर्मलाइजेशन हुआ होगा डेफिनेटली, क्योंकि ये वाला पेपर पिछले वाले पेपर से जो है थोड़ा सा मुझे टफ लग रहा है, तो ये जो है नॉर्मलाइजेशन ज़रूर हुआ होगा। नॉर्मलाइजेशन होता ही है जब कोई एक किसी एक परीक्षा को हम ज़्यादा एक से ज़्यादा शिफ्ट में करते हैं, कराते हैं, तो पहले पहली शिफ्ट में क्या पता किस लेवल का एग्ज़ाम आया, दूसरी में क्या पता किस लेवल का, तो सारी शिफ्ट का हम नॉर्मलाइजेशन करते हैं, फिर परसेंटाइल निकालते हैं, जिससे कि किसी भी बच्चे के साथ कुछ गलत ना हो। अब यहाँ पे आ गए हम जीएस में, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। जीएस जो है वो इम्पोर्टेंट है और जीएस पे चलते हैं। इसमें देखो ये क्वेश्चन लिखा है, निम्नलिखित में से कौन सी एक प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस है, तो रैंडम एक्सेस मेमोरी, जो ये क्या होती है, R A M, R A M RAM जो होती है, ठीक है। रैम और रोम आपने उसमें कंप्यूटर उसमें पढ़ी होगी, कंप्यूटर में लिखा है देखो रैम जो होती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे एक सौ दोवां कि कौन एक प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर है, तो ये विजुअल बेसिक जो है वो प्रोग्रामिंग माइक्रोसॉफ्ट का जो है सॉफ्टवेयर है, ठीक है। कंप्यूटर के संदर्भ में जिस तरीके से कोई विरोधी सिस्टम में प्रवेश करता है और संभावित रूप से क्षति का कारण बन सकता है, उसे हम क्या कहते हैं, हमला सतह या अटैक सरफेस कहते हैं, नहीं कहते हैं, तो ये वो है, ठीक है। फिर ये आ गया सुरक्षा सेवाएं जैसे गोपनीयता, डेटा अखंडता, इकाई प्रमाणीकरण, डेटा मूल प्रमाणीकरण प्रदान करने के लिए गणितीय तकनीकों का उपयोग कहाँ किया जाता है, तो इसका उत्तर है क्रिप्टोग्राफी में, ठीक है, इसके लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में कितने प्रतिशत भूमि जो है कृषि के योग्य है, तो यहाँ पे अड़सठ दशमलव सात है, लेकिन नया डेटा देखिएगा ये दो हज़ार चौदह पंद्रह का है, अब नया आ गया है डेटा दो हज़ार इक्कीस बाईस का आ गया है, ठीक है, कृषि से संबंधित वो देख लीजिएगा, ये दो हज़ार चौदह पंद्रह का है।
रामचरितमानस में जो कितने खंड हैं और उन खंड में सबसे छोटा कौन सा है? तो सबसे छोटा जो है किष्किंधा कांड है, ठीक है। रामचरितमानस पंद्रहवीं शता-, पंद्रहवीं शताब्दी के कवि जो हैं गो तुलसीदास जी ने इसको लिखा था और इसमें रामचंद्र जी की पूरी कहानी का वर्णन दिया। और किष्किंधा कांड जो है वो सबसे छोटा है, ठीक है। और इसमें क्या लिखा है रामचरितमानस में जो है सात कांड हैं, बाल कांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड। अरण्य कांड का मतलब क्या होता है? जंगलों में लिखने वाला होता है, जो जंगल में बैठ के। सुंदर कांड, तभी तो अभ्यारण्य वगैरह हैं, ये लिखा अरण्य लगा होता है उनके आगे। लंका कांड, उत्तर कांड, ठीक है। किष्किंधा कांड सबसे छोटा है जिसमें एक से तीस दोहे हैं, ठीक है। सा, सारे कांड याद कर लीजिएगा, कितने इसमें कांड हैं, सात हैं। आलू के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का जो है पहला स्थान है, आज भी पहला स्थान है, इसलिए इसको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। दो हज़ार पंद्रह सोलह की, लेकिन अभी भी नंबर वन पे है। उत्तर प्रदेश के किस ज़िले में किछौछा दरगाह शरीफ, किछौछा दरगाह शरीफ है? तो वो अम्बेडकर नगर में है। किछौछा शरीफ प्रसिद्ध सूफी संत की है। सूफी संत पढ़ लीजिएगा, क्वेश्चन आता है। श्रीमती एन राजम का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो वायलिन से है, वायलिन बजाते हैं। क्योंकि 2004 में इन्हें पद्म भूषण दिया गया, इसलिए इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, भूलिएगा मत इसको। और अभी पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण किसे दिए गए वो सब भी याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये आ सकते हैं क्वेश्चन। इलाहाबाद में किस वर्ष अगले जो है उसका आयोजन किया जाना है कुंभ का, अर्ध कुंभ का? तो यहाँ पे उन 2019 से 2019 निकल चुकी है, तो 2019 में आरंभ किया गया था, ठीक है। और कुंभ का शाब्दिक अर्थ अमृत कलश होता है, इसको याद रखिएगा। और चार जगह आयोजन किया जाता है, हरिद्वार, नासिक, उज्जैन और प्रयागराज में, ठीक है। निम्नलिखित में से किस अवसर पर सोहर गीत गाए जाते हैं? सोहर गीत आपको पता ही है, जब बच्चे का जन्म होता है तो सोहर गीत होते हैं, उसी समय सोहर भी होती है घर में, है ना। लठमार होली कौन से स्थान के लिए प्रसिद्ध आपको पता ही है, बरसाना में लठमार होली होती है। ये देखिए सब मथुरा की जगह के नाम है, आप यहाँ पे कंफ्यूज हो जाएंगे, तो ये बरसाना का है, ठीक है। इसीलिए कहती हूँ बिल्कुल सटीक आंसर याद करके जाइए। आप सोचोगे मथुरा में होती है, मथुरा के तो सब दिए हैं, वृंदावन, गोकुल, ये सब हम लोग नॉर्मली मथुरा ही तो कहते हैं, हमें पता ही नहीं है उनके सब डिवीज़न क्या क्या है। मिट्टी की बारात नामक कविता के लेखक कौन है? तो इसके हैं शिव मंगल सिंह मोहन, ठीक है, मिट्टी की बारात के। अगला है निम्नलिखित किस शहर में सेंट्रल फुटवेयर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट स्थित है? तो आगरा में है। फुटवेयर से संबंधित आप समझ जाइए, फुटवेयर क्या चमड़ा, तो वो आगरा में होगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश के किस ज़िले में जनसंख्या सर्वाधिक है? बताओ किस ज़िले में भाई, आपको पता होगी। और हम आपको बता दें इलाहाबाद में है सबसे ज़्यादा। कहाँ है? इलाहाबाद में बच्चे पढ़ने जाते हैं, वहाँ रहते हैं, पढ़ाई करते हैं बहुत सारी, तो ये इलाहाबाद में प्रयागराज है, वहाँ संगम है, इसलिए और ज़्यादा है, ठीक है, सबसे ज़्यादा है जनसंख्या। चोल अभिलेख, चोल अभिलेख आ गया, चोल चेल जो आपने पढ़े होंगे, जैन सभाओं को दान दिए जाने वाली भूमि को क्या कहा कहते थे? तो उसे वो कहते थे पल्लिच्छांदन दाम, क्या कहते थे? पल्लिच्छांदम, पल्लिच्छांदम कहते थे, ठीक है।
और गैर ब्राह्मणों को दान दी जाने वाली को ये कहते थे बेलान बगाई कहते थे। और जो जैन समुदाय को देते थे उसे कहते थे पल्ली पल्लिछांदम। और स्कूल वगैरह को दान दी जाती थी उसे शाला भोगा कहते थे, याद रखना। और ब्राह्मणों को दी जाती थी उसे ब्रह्मादेया कहते थे। इस चीज़ को याद रखना, सबका अलग अलग है। जैन को इसलिए, गैर ब्राह्मणों को इस नाम से, स्कूलों को इस नाम से और ब्राह्मण को इस नाम से, ठीक है। किस शासक ने तुगलक वंश की नींव रखी? ये तो आपको पता ही होगा, गयासुद्दीन तुगलक तुगलक ने रखी थी, ठीक है। मोहम्मद बिन तुगलक वगैरह इसके राजा रहे थे। फिर लिखा है किस शासक की मृत्यु के समय उसके पुस्तकालय सीढ़ियों से गिरकर उसकी मृत्यु हो गई थी? हुमायूं को आपको ये पता होगी, पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरकर हुमायूं की मृत्यु हो गई थी। जीवन भर लड़खाता लड़खड़ाता ही रहा और वो लड़खड़ाते लड़खड़ाते मर गया। ये किसने कहा था? लेन पूल ने कहा था हुमायूं के बारे में, ठीक है। क्योंकि हुमायूं क्या भागा भागा घूमता था। शेर शाह सूरी कहानी पता है आपको? विश्व प्रसिद्ध मोर सिंहासन का निर्माण उसकी लाल किले में स्थापना निम्न में से किस मुगल शासक ने की थी? शाहजहाँ ने की थी। लेकिन बाद में क्या हुआ? बाद में छीन के ले गया कौन? नासिर हुसैन था, कौन था वो? छीन के ले गया था। तख्ते ताउस नाम रखा था। इसमें क्या लगा था? हीरा लगा था, जो हीरा आजकल ब्रिटिश की महारानी के पास है। बोध गया में एक महत्वपूर्ण बौद्ध तीर्थ बौद्ध तीर्थ क्यों है बोध गया में? तो वो इसलिए है क्योंकि यहाँ गौतम बुद्ध ने ज्ञान प्राप्त किया था, इसलिए तीर्थ है बोध गया में, ठीक है। छः वर्ष तक इन्होंने, ठीक है, ये है इसका उत्तर। महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित सत्रों में किसकी अध्यक्षता की थी? तो ये आपको पता ही है, ये दो उन्नीस सौ चौबीस में बेलगांव की कर्नाटक में जो हुई थी उसकी अध्यक्षता की थी। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान 1932 में ग्रेट ब्रिटेन में किस प्रधानमंत्री ने सांप्रदायिक पुरस्कार की घोषणा की थी? तो वो ये नहीं थे, तभी तो मैं कह रही ये तो नहीं थे, ये थे जेम्स रॉमसे मैकडोनल्ड, ठीक है, ये थे। निम्नलिखित में से किस शहर में स्वतंत्रता सेनानी चंद्रशेखर आज़ाद ने ब्रिटिश पुलिस के द्वारा घिर जाने के बाद खुद को गोली मार ली थी? बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको पता भी होगा, इलाहाबाद की कहानी है ये, इलाहाबाद में मार ली थी, ठीक है, 1931 में, ठीक है। अल्फ्रेड पार्क है वहाँ पे, वहाँ पे गोली मार ली थी 27 फरवरी 1931 को, ठीक है। काकोरी कांड से संबंधित है, काकोरी षड्यंत्र जो था वो आप देख लेना। निम्नलिखित में किस नदी का समागम अरब सागर में होता है? तो अरब सागर में कौन सी नदियाँ जाके अपना पानी डालती हैं? तो आपको पता ही है, अमरकंटक की पहाड़ी से मध्य प्रदेश से कौन कौन सी नदी निकलती है, तो वो आपको पता ही होगा। वहाँ पे भ्रंश घाटी बनाती है, सतपुड़ा और विंध्य श्रेणियों के संबंधित है ये भूगोल का। तो इसका उत्तर है नर्मदा नदी। नर्मदा नर्मदा और तापी नदी आपको पता ही होगा, जिसे ताप्ती भी कहते हैं, दोनों अरब सागर में अपना पानी डालती हैं, ठीक है, भ्रंश घाटी के तहत। भद्रा वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? तो कर्नाटक में भद्रा, ठीक है, कहाँ पे है वन्य जीव अभ्यारण्य? कर्नाटक में, और ये हाथियों के लिए रिजर्व है, इस चीज़ को याद रखिएगा और भी याद कर लीजिएगा। वन्यजीव अभ्यारण्य जरूर आएंगे, ठीक है। रामसर साइट हमारे यहाँ कितनी है? पिचहत्तर रामसर साइट है, यूपी में दस हैं, सबसे ज़्यादा तमिलनाडु में चौदह हैं। ये सब याद कर लीजिएगा। निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत की जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? तो अरुणाचल प्रदेश में, और आज भी सबसे कम है, ठीक है। डेन्यूब नदी का उद्गम किस देश में है? तो जर्मनी में है डेन्यूब नदी, क्योंकि विश्व भूगोल भी आएगा, ठीक है। डेन्यूब यूरोप की दूसरी सबसे लंबी नदी है, इसको भी याद रखिएगा। क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो सी है, एशिया, आपको पता है इसके बारे में। चमेरा बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो रावी नदी पर बनाया गया है चमेरा बांध, ठीक है। और ये परियोजना जो है ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए ग्यारह सौ मेगावाट। गैलरेस ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? तो कोलंबिया में है। और भी ज्वालामुखी याद कर लीजिएगा, आएंगे क्वेश्चन में। थोसेघर वाटरफॉल किस राज्य में स्थित है? तो महाराष्ट्र में है। थोसेघर कहाँ है? महाराष्ट्र में, ठीक है। कोकण क्षेत्र की में स्थित है, याद रखिएगा ये सतारा शहर से। पृथ्वी की उत्तरी गोलार्ध में रहने वाली कुल मानव आबादी अनुमानित का अनुमानित प्रतिशत क्या है? उत्तरी गोलार्ध क्या पूछा है कि कितनी मानव आबादी उत्तरी गोलार्ध में रहती है, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा है। तो यहाँ का उत्तर डी है, नब्बे प्रतिशत आबादी जो है वो उत्तरी गोलार्ध में ही रहती है। हमारा भारत भी उत्तरी गोलार्ध में, इसको याद रखिएगा। रामनाथ कोविंद भारत के कौन से नंबर के राष्ट्रपति थे? चौदहवें नंबर के थे। और जो द्रौपदी मुर्मू जी हैं वो पंद्रहवें नंबर की हैं। और जो जगदीप धनखड़ जी हमारे उपराष्ट्रपति हैं वो चौदहवें नंबर के उपराष्ट्रपति हैं, इसको याद रखिएगा। ये सब क्वेश्चन आप रट लीजिए बिल्कुल, ठीक है। पहली हमारी महिला राष्ट्रपति कौन थी, इसको भी याद कर लीजिएगा। ये क्वेश्चन इस बार यूपीपीएससी में आया था। भारत के विधान संविधान के अनुच्छेद दो दो सौ तैंतालीस वन के अनुसार पंचायतों की वित्तीय स्थिति की समीक्षा के लिए वित्त आयोग का गठन कब किया जाता है? तो ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका उत्तर है हर पाँचवें वर्ष की समाप्ति पर। सबको पता है वित्त वर्ष वित्त वर्ष होता है हर पाँचवें वर्ष की समाप्ति को लेकर होता है, ठीक है। भारत के संविधान के अनुसार राष्ट्रपति के पास अध्यादेश जारी करने की शक्ति होती है, तो अध्यादेश जारी एक सौ तेईस के तहत करते हैं, ठीक है, एक सौ तेईस के तेईस के तहत। राष्ट्रपति से संबंधित वीडियो है बहुत अच्छी सी, आप जाके देख सकते हैं चैनल पर, पॉलिटी वाली प्लेलिस्ट में जाके देखिएगा। राज्यसभा में मनोनीत सदस्यों की कुल संख्या कितनी होती है आपको पता ही है, बारह होती है, राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं कि। और जो संस्कृति है, समाज और जो है कितने क्षेत्रों से करते हैं, तो ये सारे क्षेत्र यहाँ पे लिखे हुए हैं। देखो, साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा, इन चार ही क्षेत्र से करते हैं, ठीक है। साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा के क्षेत्र से करते हैं किसे, बारह लोगों को, ठीक है। राष्ट्रपति राज्यसभा में वर्तमान में दो सौ पैंतालीस सदस्य हैं, इस चीज़ को याद रख लेना, ठीक है।
को विधानसभा का सत्रावसान करने की शक्ति होती है? तो भैया राज्यसभा को, विधानसभा की बात हो रही है, ये राज्य की बात चल रही है यहाँ पे, ठीक है, तो राज्यपाल को होती है, ठीक है। ऐसे कंफ्यूज मत होइएगा, हम लोग कंफ्यूज आते हैं, एकदम राष्ट्रपति पे टिक मारते हैं। प्रथम मोबाइल ओपन एक्सचेंज जोन का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो नोएडा में किया गया, ठीक है, नोएडा में किया गया, इंपॉर्टेंट है ये, यूपी का इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। 2018 में N A T Kearney F D I confidence index में भारत का स्थान क्या है? तो यहाँ पे बी है। इंडेक्स याद कर लेना, भारत के स्थान और भी बहुत सारे क्षेत्र हैं, भुखमरी के क्षेत्र में और उसमें खुशहाली के क्षेत्र में, सब याद कर लीजिएगा। अभी लेटेस्ट वाले याद करिएगा। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों आर आर वाई के पुनर्पूंजीकरण की योजना को कब तक के लिए विस्तारित कर दिया है? 2020 तक। अब आगे आ गया 2023 चल रहा है तो आगे भी विस्तारित किया होगा, ये भी आप देख लीजिएगा, ठीक है। विश्व बाघ दिवस बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस बार बाघ की जो संख्या बहुत ज़्यादा हो गई है, देखिएगा कितनी हो गई है, मैं नहीं बताऊंगी आपको। और इस बार जो है बाघ की जो संख्या है वो प्रधानमंत्री जी ने घोषित की है, उससे संबंधित एक वीडियो चैनल पर भी है, आप जाके देख सकते हैं। इसका उत्तर है उनतीस जुलाई को हम वर्ल्ड टाइगर डे मनाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, इस समय याद कर लीजिएगा। इस अभी इशू चल वो चल रहा है क्योंकि बाघों की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और हमारे लिए इम्पोर्टेंट भी होगी। पूरे पचास साल हो गए हैं जो हमने बाघ परियोजना स्टार्ट की थी, उसके भी, इसको भी याद रखिएगा, ठीक है। भारत का पहला वैश्विक गतिशीलता शिखर सम्मेलन ग्लोबल मोबिलिटी समिट कहाँ आयोजित किया गया? तो पहला जो है नई दिल्ली में आयोजित किया गया 2018 में, और भी आयोजित किए गए होंगे। जो भी क्वेश्चन यहाँ पे मैं बता रही हूँ उसको उस तरह से मत याद कीजिएगा, करंट से एकदम इसको चेक कीजिएगा कि करंट में इसकी क्या न्यूज़ है। अगर मैं करंट को जोड़ते हुए बताऊँगी तो वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी इसलिए, लेकिन मैं आपको बताती चल रही हूँ, माइंड में आपकी क्लिक करती चल रही हूँ, जिससे कि आप वीडियो को पॉज करके देखिए तुरंत गूगल पे जाके कि इसकी अब लेटेस्ट न्यूज़ क्या है। सरकारों में से, निम्नलिखित सरकारों में से किसने सूर्य शक्ति किसान योजना का प्रारंभ किया है? तो गुजरात ने किया है, ठीक है, इसको इम्पोर्टेंट है, गुजरात से रिलेटेड है तो ये इम्पोर्टेंट हो जाती है। हरियाणा, अभी इस समय गुजरात, वाराणसी और लखनऊ ये तीन जो क्षेत्र हैं बड़े इंपॉर्टेंट हैं, इनसे बहुत सारे काम हुए हैं, आप देख लीजिएगा। हरियाणा और हरियाणा सरकार द्वारा अपने पंचायतों को स्टॉक रैंकिंग देने के लिए शुरू की गई सात सितारा ग्राम पंचायत इंद्रधनुष योजना कितने सामाजिक मानकों पर आधारित है? तो वो सात सामाजिक, सात सितारा है तो सात सामाजिक, ऐसे याद कर लीजिएगा, ठीक है। तेलंगाना पुलिस ने राज्य के पूरे पुलिस विभाग के व्यावसायिक संचार और सहयोग की ज़रूरतों को समर्थन करने के लिए मोबाइल एप्लीकेशन कौन सी लॉन्च की है? तो है C O P connection, C O P connection, ठीक है। हाल ही में निम्नलिखित में से किसको त्रिपुरा का राज्यपाल, राज्य फल, राज्य फल है, राज्य फल घोषित किया है तो क्वीन अनानास जो है वो त्रिपुरा त्रिपुरा का जो है राज्य फल है, ए इसका उत्तर है, ठीक है, ए इसका उत्तर है, इसको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन नाबार्ड, नाबार्ड की फुल फॉर्म पूछिए तो नाबार्ड की जो फुल फॉर्म है national bank for agriculture and rural rural development, ये ग्रामीण से संबंधित बैंक है, ठीक है, लोन वोन देती है। तीन ही क्वेश्चन रह गए हैं दोस्तों। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। इसकी जो स्थापना है याद कर लीजिएगा, बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी को शिवरामन समिति की सिफारिशों पर की गई थी और ये बैंक जो है मुंबई में है, याद रखना, ठीक है, क्या है, मुंबई में, ये याद कर लीजिएगा। बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी को हुई थी शिवरामन कमीशन समिति के द्वारा। आप क्वेश्चन ऐसे आ सकते हैं कि नाबार्ड की कौन सी समिति के थ्रू जो है स्थापना हुई। अब आपने नाबार्ड याद कर ली, तब तब हुई, इसकी स्थापना कहाँ है, मुंबई में, तो समितियाँ आने लगी हैं। अब क्वेश्चन को थोड़ा टफ करने लगे हैं लोग। निम्नलिखित देशों में से कौन सा दुनिया का सबसे बड़ा ट्रैक्टर बाजार है? तो भारत है ट्रैक्टर के लिए, क्योंकि कृषि प्रधान देश है हमारा, तो इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। सत्ताईस अट्ठाईस सितंबर 2018 का क्वेश्चन है, भले ही, लेकिन इसको कंफ्यूज मत होइए क्योंकि जो सरकार उस समय थी वही सरकार अब है, तो क्वेश्चन आने की पूरी उम्मीद है। इस चीज़ को लिंक कर लीजिए, करिए कि अच्छा उस समय कौन सी गवर्नमेंट थी, अब भी वही गवर्नमेंट है, तो अपनी जो स्कीम है वो ज़रूर दे देगी, चाहे पुरानी वाली स्कीम दे दे। Annapurna world of food India के तेरहवें संस्करण का आयोजन किस शहर में किया गया? तो मुंबई में किया गया, ठीक है। तो इसलिए आप जो दो पिछले दस पिछले पाँच साल और अब जो जितने भी साल ये गवर्नमेंट है, चार साल हो गए पूरे, तो ये जो जितनी भी नौ सालों में स्कीम इनकी आई है पूरी रट लीजिएगा, ये मत सोचिएगा ये पुरानी है नहीं है, क्योंकि इनकी स्कीम के जो क्वेश्चन बन सकते हैं। दो हज़ार सत्रह अठारह के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा देश दुनिया का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक देश है? तो भारत, और आज भी है, आज भी लेटेस्ट न्यूज़ में है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। तो ये दोस्तों देखो पूरे 150 क्वेश्चन आ गए और मैंने कोशिश की कि आपको अच्छे से अच्छे बताने की और वीडियो कम समय में पूरा करने की, जिससे कि वीडियो ज़्यादा बड़ी ना हो दोस्तों, जिससे कि आप अच्छे से देख पाएँ और रीजनिंग को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। जीएस को भी अगर जीएस आप याद नहीं कर पा रहे हैं, यानी कि आप हिस्ट्री और ज्योग्राफी वगैरह आप याद नहीं कर पा रहे हैं, वैसे तो आप केवल हिस्ट्री ज्योग्राफी याद कर लीजिएगा तो उसमें बहुत सारे आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे, लेकिन करंट के साथ जो याद करिएगा, हिस्ट्री तो करंट के साथ होगी नहीं, हिस्ट्री का कोई औचित्य नहीं, लेकिन जियोग्राफी जो है दोस्तों सब करंट के साथ आ रही है। ज्योग्राफी हो गई, अर्थ और अर्थशास्त्र हो गई, पॉलिटी हो गई, पॉलिटी में भी जो भी अमेंडमेंट होते हैं, संशोधन होते हैं, सब करंट के साथ जोड़ते हुए पूछते हैं। इसलिए अगर आपने हिस्ट्री के थोड़े से क्वेश्चन और ज्योग्राफी के और पॉलिटी के कर लिए और करंट अच्छे से तैयार कर ली तो आपकी जीएस बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगी। उसके साथ साथ आप रीजनिंग तो अच्छे से करेंगे और हिंदी में बड़ी पकड़ बना लीजिए अपनी। हिंदी में अगर आप पकड़ बना लेंगे तो आपका जो है सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा। वीडियो का जो री एग्ज़ाम हो रहा है, एक सीट आपकी पक्की हो जाएगी डेफिनेटली। बस अपने डिवोशन को मेंटेन रखिए, अच्छे से पढ़िए, आप निश्चित रूप से सेलेक्ट होंगे और आपको एक अच्छी सी जॉब मिलेगी दोस्तों। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो फिर से कह रही हूँ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों। अब कल एक नया टेस्ट पेपर लेके आऊँगी मैं। नमस्कार।